हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ सभी फ्रेंड्स अच्छे होंगे। दरअसल दोस्तों, एक छोटी सी डिफेंस अपडेट निकल कर सामने है, सोचा आप सभी फ्रेंड्स तक बड़े ही आसान शब्दों में पहुंचा दूं। ड्रोन हथियार के मामले में भारत ने एक और नई बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली। और केवल इतना ही नहीं दोस्तों, भारत भी रसिया अमेरिका के बाद उन चुनिंदा देशों की लिस्ट में आकर शामिल हो गया जिनके पास ऐसे ड्रोन हथियार बनाने की तकनीक मौजूद है। दरअसल पूरी खबर को विस्तार में बताने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि भारत की हथियार निर्माता कंपनी यानी डीआरडीओ ने autonomous flying wing technology demonstrator का एक सफल परीक्षण कंडक्ट किया है। और इस तरीके के अत्याधुनिक मशीनों के सफल परीक्षण करने के बाद और हालिया परीक्षण के सफल होने के बाद भारत ने एक बार फिर से ड्रोन हथियारों के क्षेत्र में एक मील का पत्थर साबित कर खुद को ड्रोन हथियार मैन्युफैक्चर करने के मामले में एक मजबूत स्थिति में लाके खड़ा कर दिया। बताना चाहूँगा कि पिछले ही साल भारत ने इसी ड्रोन हथियार का सफल फ्लाइंग परीक्षण किया था। आपको बताना चाहूँगा मौजूदा समय में इस ड्रोन हथियार को घातक ड्रोन हथियार के नाम से जाना जाता है, लेकिन दोस्तों जब ये भारतीय सेना में सफलतापूर्वक सेवाएं देना शुरू कर चुका होगा तब इसका नाम बदलकर कुछ और कर दिया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ आप सभी मित्रगणों को बताना चाहूँगा कि भारत ने कई बार इस ड्रोन हथियार का हर तरीके से और डिफरेंट डिफरेंट टेरेंट के अंदर सफल परीक्षण किया है। और इस बार के परीक्षण को यदि मिला लिया जाए तो जब से इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ है तब से लेकर अभी तक इस ड्रोन हथियार के सात परीक्षण कर लिए गए हैं, जो कि सातों के साथ सफल रहे हैं। हालांकि दोस्तों इस पूरी घटनाक्रम में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट खबर निकलकर सामने आती है वो रसिया से है। रसिया ने इस ड्रोन हथियार की काफ़ी ज़्यादा तारीफ करी है और साथ ही रसिया का कहना है भारत की इस तरीके की बड़ी बड़ी सफलताओं की रसिया सराहना करता है। साथ ही ड्रोन हथियार हो या फिर किसी भी तरीके के हथियार, भारत के साथ मिलकर रसिया काम करने में काफ़ी ज़्यादा खुशी की अनुभूति करेगा। और केवल इतना ही नहीं दोस्तों, रसिया ने ड्रोन हथियारों के मामले में भारत को हर तरीके की टेक्नोलॉजी देने का भी प्रस्ताव दिया। इसमें कोई दो राय नहीं है कि स्टील्थ हथियारों के मामले में और स्वदेशी ड्रोन टेक्नोलॉजी के मामले में भारत का ये घातक ड्रोन एक मील का पत्थर साबित होगा। बाकी इस पूरी घटनाक्रम में आप सभी के क्या विचार हैं, अपने वैल्यूएबल विचार कमेंट्स कर जरूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।